Good morning students, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में हर्ष के समय में साहित्य एवं शिक्षा के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, हर्ष के बारे में हमने पहले भी काफ़ी कुछ पढ़ाया है, तो आप प्लेलिस्ट में जाके और हर्षवर्धन में हर्ष के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो देखिएगा, यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, चैनल को लाइक और शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन पहुंच सके, और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिलें और आपकी परीक्षा में हमारे वीडियो अच्छे से हेल्प करेंगे। तो देखिएगा, पढ़ते हैं हर्ष के समय में साहित्य एवं शिक्षा। ठीक है, हर्षवर्धन स्वयं एक उच्चकोटि का विद्वान था, अतः अपने शासनकाल में उसने शिक्षा एवं साहित्य की उन्नति को पर्याप्त प्रोत्साहन प्रदान किया। पूरे देश में अनेक गुरुकुल, आश्रम एवं विहार थे, जहां विद्यार्थियों को विविध विद्याओं की शिक्षा दी जाती थी। बाण के विवरण से पता चलता है कि वेदों तथा वेदांगों का सम्यक अध्ययन होता था। अनेक गोष्ठियां आयोजित होती थी, जहां महत्वपूर्ण विषयों पर वाद विवाद होते थे। व्याकरण, रामायण, महाभारत आदि के अध्ययन में लोगों की विशेष रुचि थी। वेनसांग ने पंच विद्याओं, शब्द विद्या, शिल्प स्थान विद्या, चिकित्सा विद्या, हेतु विद्या तथा अध्यात्म विद्या का उल्लेख किया है, जो बालकों के पाठ्यक्रम का अनिवार्य अंग थी। ब्राह्मण चार वेदों का अध्ययन करते थे। वैदिक विद्याओं के अलावा मठ तथा विहार भी शिक्षा के प्रसिद्ध केंद्र थे। हर्ष को संस्कृत के तीन नाटक ग्रंथों का रचयिता माना जाता है। वो तीन ग्रंथ इस प्रकार से देखिएगा, प्रियदर्शिका, रत्नावली और नागानंद। तो प्रियदर्शिका, रत्नावली, नागानंद है, ये हर्ष के द्वारा लिखित नाटक ग्रंथ हैं और ये संस्कृत भाषा में लिखे गए हैं। ठीक है, कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं तो वीडियो अच्छे से देखिएगा। बाणभट्ट के हर्षचरित में उनके काव्य चातुर्य की प्रशंसा की गई है तथा बताया गया है कि उसकी कविता का शब्दों द्वारा पर्याप्त रूप से वर्णन नहीं किया जा सकता। अन्यत्र बाण लिखते हैं कि काव्य कथाओं में वह अमृत की वर्षा करता था जो उसकी अपनी वस्तु थी, दूसरे से प्राप्त हुई नहीं। भारत की साहित्यिक परंपरा में कवि के रूप में हर्ष को सत्रहवीं शताब्दी तक स्मरण किया गया है। ग्यारहवीं शताब्दी के कवि सोडल ने अपने ग्रंथ अवंती सुंदरी कथा में उसके विषय में लिखा है कि सैकड़ों करोड़ मुद्राओं से बाण की पूजा करने वाला वह केवल नाम से ही हर्ष नहीं था, साकार में वाणी अर्थात सरस्वती का हर्ष था। जयदेव ने हर्ष को भास, कालिदास, बाण, मयूर आदि कवियों की समकक्षता में रखते हुए उसे कविता कामिनी का साक्षात हर्ष निरूपित किया है। सत्रहवीं शताब्दी के प्रसिद्ध दार्शनिक मधुसूदन सरस्वती ने भी हर्ष को रत्नावली नामक नाटक का लेखक स्वीकार किया है। भारतीय साहित्य के अलावा चीनी यात्री इत्सिंग ने भी हर्ष के विद्या प्रेम की प्रशंसा करते हुए लिखा है कि उसने जीमूतवाहन की कथा के आधार पर एक नाटक ग्रंथ लिखा तथा बाद में उसका मंचन करवाया। इससे उसकी लोकप्रियता काफ़ी बढ़ गई थी। इस नाटक से तात्पर्य नागानंद से लगता है। प्रियदर्शिका चार अंकों का नाटक है, जिसमें वत्सराज उदयन तथा प्रियदर्शिका की प्रणय कथा का वर्णन हुआ है। रत्नावली में भी चार अंक हैं तथा यह नाटक वत्सराज उदयन तथा उसकी रानी वासवदत्ता की परिचारिका नागरिका की प्रणय कथा का बड़ा ही रोचक वर्णन करता है। नागानंद बौद्ध धर्म से प्रभावित रचना है और इसमें पाँच अंक हैं। इस नाटक में जीमूतवाहन नामक एक विद्याधर राजकुमार के आत्महत्या की कथा वर्णित है। विद्वानों का संरक्षक तो हर्ष है, वह विद्वानों का संरक्षक था। उसके दरबार में कई विद्वान भी निवास करते थे। देखिएगा कौन कौन से विद्वान हैं वो। स्वयं विद्वान एवं विद्या प्रेमी होने के साथ ही साथ हर्ष विद्वानों का उदार संरक्षक भी था। हर्ष के दरबार में अनेक विद्वान, कवि एवं लेखक निवास करते थे। इन विद्वानों के नाम इस प्रकार से देखिएगा। बाण भट्ट। बाण भट्ट ने हर्षचरित तथा कादंबरी की रचना की। हर्ष का दरबारी कवि भी बाण भट्ट ही था। मयूर। मयूर ने सूर्य शतक नामक 100 श्लोकों का संग्रह लिखा। मातंग दिवाकर। मातंग दिवाकर की किसी भी रचना के विषय में हमें जानकारी प्राप्त नहीं है, लेकिन यह हर्ष का दरबारी विद्वान था। कुछ विद्वान पूर्व मीमांसा के प्रकांड विद्वान कुमारिलभट्ट को भी हर्षकालीन मानते हैं। इसके अलावा प्रसिद्ध गणितज्ञ ब्रह्मगुप्त का जन्म भी हर्ष के समय में ही हुआ था। उसका ग्रंथ ब्रह्मसिद्धांत नाम से प्रसिद्ध है। जयादित्य तथा वामन ने काशिकावृति नामक प्रसिद्ध व्याकरण ग्रंथ इसी समय लिखा था। नालंदा का बौद्ध विहार। हर्ष के समय में नालंदा महाविहार महायान बौद्ध धर्म की शिक्षा का प्रधान केंद्र था। नालंदा बिहार के पटना ज़िले में राजगृह से आठ मील दूरी पर आधुनिक बड़गांव नामक ग्राम के पास स्थित था। मूलतः इस महाविहार की स्थापना गुप्त शासक कुमारगुप्त प्रथम, जो 415 से 445 ईस्वी में था, के समय हुई थी। यह लगभग एक मील लंबा तथा आधा मील चौड़ा था। इसके बीच में आठ बड़े कमरे तथा व्याख्यान के लिए 300 छोटे कमरे बने थे। यहाँ तीन भवनों में स्थित धर्मगंज नामक विशाल पुस्तकालय था। नालंदा से प्राप्त एक लेख में यहाँ के भवनों के भव्य एवं गगनचुंबी होने का प्रमाण मिलता है।
हर्ष के समय नालंदा विश्वविद्यालय अपनी उन्नति की पराकाष्ठा पर था। आचार्य शीलभद्र हर्ष के समय यहाँ के कुलपति थे। हर्ष ने 100 गांवों को की आय इसका खर्च चलाने के लिए प्रदान की तथा यहाँ लगभग 100 फीट ऊंचा पी, पीतल का एक विहार बनवाया था। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने हर्षकालीन जो शिक्षा साहित्य है उसके बारे में जानकारी प्राप्त की। एग्जाम की दृष्टि से वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, अतः वीडियो को अंत तक देखना और ऐसे ही बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।